जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Suzlon energy कंपनी के बारे में बात करेंगे। देखिए, Suzlon energy एक ऐसा पेनी स्टॉक है जिसके ऊपर हमेशा बात होते रहती है, हर एक कोई बात करते रहता है। कारण क्या है कि ये रिन्यूएबल एनर्जी का एक ऐसा उभरते हुआ पेनी स्टॉक है जिसको लेकर हमेशा नए नए अपडेट आते रहते हैं। इस वीडियो में भी कुछ नए अपडेट के बारे में बताऊंगा, साथ में यह भी बताऊंगा कि कंपनी का share price अपने हाई को टच करते करते क्यों रह गया, हाई को टच क्यों नहीं कर पाया। इन्हीं सब सवालों के जवाब इस वीडियो में आसान भाषा में ढूंढने की कोशिश करेंगे। आइए वीडियो शुरू करते हैं। हम लोग जानते हैं कि Suzlon energy जो कंपनी है यह आज के समय में देखें तो रिटेल निवेशकों की पहली पसंद बनी हुई है। कारण क्या है कि पेट्रोल, डीजल और क्रूड ऑयल का प्राइस लगातार आसमान छूते जा रहा है, इनका प्राइस दिन प्रतिदिन बढ़ रहा है। तो कहीं ना कहीं हमें पावर सेक्टर की तरफ मूव करना होगा। और बेसिकली जब हम पावर सेक्टर की बात करते हैं तो उसमें भी हमारा मतलब होता है रिन्यूएबल एनर्जी और ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में काम करने वाली कंपनियों से। और साथ में यह आपको बता दें कि Suzlon energy आज के समय में विंड टरबाइन मैन्युफैक्चरर के क्षेत्र में 50% की हिस्सेदारी लेकर बैठी हुई है और यह 10-12 वर्षों से विंड टरबाइन मैन्युफैक्चरर के क्षेत्र में लीडिंग कंपनी है। मतलब जितने भी कंपनियां भारत में विंड टरबाइन बनाती है उसमें सबसे अधिक यह कंपनी बनाती है। और दूसरी बात, गवर्नमेंट का एम है कि 2030 तक 500 मेगावाट बिजली रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर से प्राप्त किया जाए। तो गवर्नमेंट का यह जो एम है और मैंने जो बातें बताई कि पावर सेक्टर की तरफ हमें धीरे धीरे मूव करना होगा, तो इन सभी बातों को लेकर Suzlon energy को फ़ायदा मिल सकता है और कहीं ना कहीं इसको फ़ायदा मिलते हुए दिख भी रहा है। तभी रिटेल निवेशक इसमें हैवी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और धीरे धीरे आप अगर share holders pattern quarter four के रिजल्ट के बाद जब नया जारी होगा तो देखेंगे रिटेल निवेश का उसमें इन्वेस्टमेंट बहुत बढ़ गया और साथ में एफ आई आई वालों की भी हिस्सेदारी लगातार इस कंपनी में बढ़ रही है। तो कहीं ना कहीं ये एक पॉजिटिव खबर है। लेकिन फिर भी मैं आपको कहता हूं कि अगर आप रिटेल निवेशक हैं तो इसमें ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, क्योंकि अभी भी ये पेनी स्टॉक है और कर्जा इसके ऊपर बहुत अधिक है। तो जैसे जैसे शेयर का प्राइस बढ़ता है वैसे वैसे थोड़ा थोड़ा करके आप बाई करते रहिए। एक ही बार ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर, इन्वेस्टमेंट कर दीजिएगा तो बाद में नुकसान हो सकता है। और आप इस कंपनी में अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो इसको लॉन्ग टर्म के नज़रिए से देखिए, लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कीजिए, आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद होगा। अब समझेंगे मार्केट कैप कंपनी का धीरे धीरे बढ़ रहा है। मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि मार्केट कैप बढ़कर दस हज़ार के आंकड़ा को छू लिया है। दस हज़ार तीन सौ चौबीस करोड़ का कंपनी का वैल्यूएशन हो चुका है और share price से ग्यारह रुपया पच्चीस पैसा लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दिन यहाँ पर इसने क्लोजिंग दिया था, हल्का डाउन होकर point eight eight percent down हुआ था। इसके पीछे कारण देखिए ये है कि एक तो इसको मार्केट क्लोज होना था चार पाँच दिन के लिए, सेलिंग प्रेशर काफ़ी अधिक देखने को मिला। दूसरा कोई ठोस कारण नहीं है share price डाउन जाने का। इसने हाई लगाया है तेरह रुपये का और ये हाई लगाया है जनवरी दो हज़ार बाईस में और share price अभी बढ़कर आ चुका है ग्यारह रुपये पच्चीस पैसा, मतलब अपने हाई तक पहुंचने के बहुत करीब है। देखिए ऐसा हुआ क्यों है, क्योंकि हम जानते हैं क्वार्टर थ्री का इसका जो रिजल्ट आया था दिसंबर तिमाही का, उसमें कंपनी को लगभग चौंतीस करोड़ के आसपास प्रॉफिट हुआ था। और उसके बाद से देखें अगर तो खासकर दिसंबर तिमाही के रिजल्ट आने के बाद से share price में ज़बरदस्त उछाल आया है। पिछले अगर कुछ महीनों की बात करें तो लगभग पाँच रुपये से उठकर कंपनी का share price ग्यारह रुपये पच्चीस पैसा तक आया है और बहुत जल्द अपने हाई को ब्रेक करते हुए नजर आ सकता है। हमें खासकर इसके क्वार्टर फोर का जो नतीजे आने वाले हैं उस पर नज़र बना के रखना होगा। अब अपडेट की बात करते हैं, देखिए क्या क्या नए अपडेट निकल कर सामने आपको एक एक करके बताते हैं। सबसे जो पहला अपडेट है चौदह अप्रैल के दिन का है। आपको पता है कि कंपनियां अपना शेयर्स को जो ट्रांसफ़र करने का इनका एक मैनुअल होता है, उसको ट्रांसफ़र करने के लिए इस सुजलॉन कंपनी ने केपी टेक्नोलॉजी से कॉन्ट्रैक्ट किया है और ये दोनों केपी टेक्नोलॉजी के साथ इसका जो करार हुआ है तो इसके साथ इसका शेयर्स का ट्रांसफ़र होगा। ये एक अपडेट है। दूसरा अपडेट भी चौदह अप्रैल को ही है। ये अपडेट है एस असाइनमेंट्स ऑफ क्रेडिट रेटिंग को लेकर, यानी कि जो रेटिंग दिया जाता है और इसको रेटिंग दिया है क्रिसिल के द्वारा। क्रिसिल एक नामी ग्रामीण संस्था है भारत में जो कंपनियों को रेटिंग देने का काम करता है। देखिए, जब भी कोई कोई संस्था, बड़ी संस्था की अगर बात करें तो रेटिंग देती है तो उसका काफ़ी महत्व होता है। एक तो रेटिंग देने से कंपनियों को विशेषकर अच्छा रेटिंग मिलता है तो लोन वोन लेने में आसानी हो जाती है, और यह जो रेटिंग दिया भी जाता है, यह लोन जब कंपनी लेती है और किस हिसाब से चुकाती है, कितना चुकाई है, समय पर चुकाई है कि नहीं, इन सब बातों को देखते हुए कोई कंपनी, कोई संस्था किसी कंपनी को रेटिंग देती है। तो यहाँ समझते हैं, Suzlon energy के पास टोटल लोन है अभी लगभग 8,521 करोड़ के आसपास। तो अभी जो क्रिसिल ने इसको रेटिंग दिया है लॉन्ग टर्म के लिए, इसने ट्रिपल बी माइनस रेटिंग दिया है और यह रेटिंग अभी स्टेबल है, इसमें कुछ बदलाव नहीं। पिछले बार भी देखेंगे तो यही रेटिंग लॉन्ग टर्म के लिए जो कंपनी ने लोन लिया था उसके लिए यही रेटिंग दिया था। और शॉर्ट टर्म के लिए रेटिंग दिया है ए थ्री। ए थ्री मतलब थोड़ा अपग्रेड रेटिंग है, पिछले बार से थोड़ा अच्छा किया है, मतलब शॉर्ट टर्म के लिए जो इसने लोन लिया था उसको समय पर चुकाया है। अब हम लोग चलते हैं अपने तीसरे अपडेट की तरफ। तो देखिए, तीसरा अपडेट है अडानी ग्रीन को लेकर। मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि बहुत से लोगों के मन में बैठ गया था कि अडानी ग्रीन इस कंपनी को एक्वायर करने जा रहा है। देखिए, Suzlon energy के पास अभी है बहुत अधिक कर्जा है इस कंपनी के ऊपर, लगभग 5000 करोड़ के आसपास, 5000 से थोड़ा अधिक ही कर्जा है। और अगर कंपनी इस कर्जे को समय पर चुका नहीं पाती, देखेंगे पिछले काफ़ी समय से देखें तो कर्जा कंपनी का कम होने का नाम नहीं ले रहा है। उम्मीद है क्वार्टर फोर का रिजल्ट आएगा, उसके बाद कुछ देखने को मिले, नहीं मिलेगा अगर कर्जा कंपनी कम नहीं करती है तो आने वाले समय में हो सकता है कि इसको अडानी ग्रीन एक्वायर कर ले। तो जो भी नया इस पर बात होगी, कोई भी नया अपडेट निकल कर सामने आएगा तो मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा। फिलहाल अडानी ग्रीन इसको एक्वायर करने नहीं जा रही है, इसको लेकर कोई बाजार में अपडेट या न्यूज नहीं है। अब समझिए आपको क्या करना है कि कम से कम आपको क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने तक इंतजार करना है। क्वार्टर फोर के रिजल्ट पर कंपनी का फ्यूचर, कंपनी का share price काफ़ी हद तक टिका हुआ है। इस बार का क्वार्टर फोर का रिजल्ट इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि पिछले बार इस कंपनी के जो क्वार्टर थ्री के नतीजे आए थे उसमें कंपनी का प्रॉफिट बढ़ते हुए दिखा है। तो अगर इस बार भी प्रॉफिट अच्छा खासा बढ़ता है तो स्वाभाविक सी बात है कंपनी अपने कर्जे को कम करेगी। जब कंपनी के पास कर्जे कम होंगे तो इसको नए नए और ज़्यादा ऑर्डर मिलेंगे, कंपनी को अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट होगा, शेयर होल्डर्स को भी फायदा होगा। उम्मीद करते हैं आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप मुझे comment में पूछिए। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहाँ हम सबसे तफसील से बात करते हैं, समय देकर उनकी समस्या को दूर करने का प्रयास करते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।